हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रणीता pranita di rasoi चैनल में आपका स्वागत करते हैं। makarsankranti के अवसर पर मैंने भी लड्डू बनाए, तिल के और lai ke laddu बनाए थे और badam chikki बनाए। til ke laddu बनाने के लिए सफ़ेद तिल को साफ़ करके इसे धो, भून लेंगे। कढ़ाई में उसे भूनने के बाद गोल्डन ब्राउन करके अलग रख लेंगे उसे ठंडे होने के लिए। उसके बाद पैन में घी, थोड़ी सी घी डालकर गुड़ गुड़ डाल देंगे, गुड़ की चाशनी बना लेंगे। गुड़ की चाशनी बनाने के लिए गुड़ को अच्छी तरह से पिघला लेंगे इसमें डालकर, लगातार चलाते हुए ताकि नीचे चिपके ना, जले ना। थोड़ी सी पानी यहाँ ऐड करेंगे ताकि गुड़ गल जाए। यहाँ गुड़ लगातार चलाते हुए इसकी चाशनी बना लेंगे और इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए, ये ताड़ की चाशनी बन गई है। अब इसे गुड़ को, की चाशनी को जो भून कर रखी थी मैंने तिल, उसमें थोड़ी थोड़ी डाल करके अच्छे से चला लेंगे। ज़रूरत पड़ी तो और भी गुड़ ऐड करेंगे, गुड़ की चाशनी को ऐड करेंगे। इसे चम्मच की मदद से लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये जमे ना, अच्छे से मिल जाए। मिलाने के बाद यहाँ पे थोड़ी सी और ज़रूरत पड़ेगी तो मैं इसमें ऐड कर दी। चाशनी डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हाथ में पानी लगाकर छोटे छोटे लड्डू के शेप में ढाल देंगे। ये देखिए लड्डू तैयार है। इस makarsankranti आप भी इसे एंजॉय कीजिए। घर के बने लड्डू और भी टेस्टी लगते हैं। ये देखिए तैयार है बनकर। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। badam chikki बनाने के लिए बादाम को कढ़ाई में डालकर इसे भून लेंगे। भूनने के बाद इसके छिलके को मसल कर निकाल देंगे। छिलके को निकालने के बाद अब चाशनी तैयार करेंगे गुड़ की। गुड़ की चाशनी डाल करने के लिए पैन में थोड़ी सी घी डालकर उस गुड़ को गला लेंगे। उसके बाद उसकी गाढ़ी चाशनी बना लेंगे और पानी में चेक कर कर देख लेंगे। उसके बाद इसमें बादाम को डाल देंगे। अच्छे से मिलाने के बाद इसे प्लेट में थोड़ी सी ग्रीसिंग करके, थोड़ी सी घी या तेल लगाकर इसे ग्रीसिंग कर लेंगे। उसके बाद इसे फैला देंगे अच्छे से। जब ये ठंडा हो जाएगा तो चाकू की मदद से दबाते हुए इसे काट लेंगे बर्फ़ी के शेप में। और लाई की लड्डू बनाने के लिए मैंने जो बचे हुए गुड़ की चाशनी थी उसे पिघला कर उसमें लाई डाल दिया मैंने। लाई डालने के बाद बाउल में डाल दिया मैंने उसे। डालने के बाद उसे अच्छे से मिला लेंगे।
चारों तरफ़ से मिलाते हुए मिला लेंगे ताकि गुड़ और लाई एक दूसरे में अच्छे से चिपक जाए, ताकि लड्डू बनाने में आसानी हो। ये देखिए मिल गए हैं सारे। घर के बने लड्डू काफ़ी टेस्टी लगते हैं और अच्छा भी लगता है। आप भी इसे ज़रूर बनाइएगा। सारे लाई को अच्छे से गुड़ में लग मिला दिए, गुड़ की चाशनी के साथ अच्छे से मिलाकर अब इसको भी लड्डू के शेप में बना लेंगे। खाने में काफ़ी टेस्टी लग अच्छा लगता है। हाथ में थोड़ी सी पानी लगाकर इसे लड्डू के शेप में बना लेंगे। प्रेस करते हुए लाई को अच्छे से दबाते हुए इसके लड्डू तैयार कर लेंगे। इसी तरह से एक एक कर सारे लाई के लड्डू को तैयार कर लेंगे और इसे डब्बे में भरकर आसानी से रख सकते हैं। इसे बनाना भी काफ़ी आसान है, घर में तो और भी अच्छे से बन जाते हैं साफ़ सुथरे तरीके से। इसी तरह से करके एक एक कर मैं सारे लड्डू को तैयार कर लूँगी, lai ke laddu को। ये देखिए अब तैयार हो गए हैं, खाने में भी अच्छे लगते हैं। आप भी इस makarsankranti अपने घर में बनाए हुए लड्डू और लाई, यदि रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें एवं सब्सक्राइब सब्सक्राइब।